आखिर विशेली को जो करना था, वो उसने करी दिया, बबल जी के शरीड में जहर नहीं गोल पाई, लेकिन घरवालों के मन में मेरे लिए इच्छा, भागू, सब सुन लिया है मैंने अइसे नहीं होता इच्छा, तुम यहां इन लोगों के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार हो, और यह लोग तुमें ही गलत समझ रहे हैं ऐसा नहीं है वाकू, ऐसा नहीं है तो कैसा ऐसा बोली, आप पिताजी, आप दुन यहां वाकू, सही कह रहा है, अन्दे हैं यह लोग, किसी की अठाई नहीं देख सकते, अरे देखना तो छोड़ो, यह मैसूस तक नहीं कर सकते पिताजी, आप गर इच्छा, इनकी हिम्मत के सवी तुम पर हाथ उठाने की आज हाथ उठाया है, कल जान ले लेंगे वो भी किसकी बातों में आकर, उस विशहली की, जो इनका घर, इनका परिवार, इनका वजूद तक खतम कर देना चाहती है पिताजी, इसमें इन लोगों की कोई गलती नहीं है इतना सब हो जाने के बाद भी, तु इनके लिए बोल रही है क्योंकि इस वाद ये लोग नहीं समझ पा रहे हैं अगर समझ नहीं पा रहे हैं, तो मैं समझाता हूँ वो भी अपने तरीके से इनने भी तो पता चले, कि जब नाग अपनी जबान में बोलते हैं, तो क्या भूचा लाता है पिटाजी, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे, आपको आपकी सब पॉली की कसम है इच्छा पिटाजी, ये लोग बुरे नहीं है, शेली ने इने गुम्राग किया है इनके दिमाग में मेरे केलाब गलत-चलत बाते भर दी है हाँ, लेकिन उनों ने उस पर विश्वास किसे कर लिया हाँ, अपकी सब पॉली पर हलका सा हाथ उठा, तो आपको इतना बुरा लगा उनके बेटी की तो जान चाने वाली थी, सोच उनका क्या आल हुआ होगा एसे में काहा सुध रहती है, क्या सही, क्या गलत सोचने की पता जी, हम एने माफ कर देना चाहिए अपकी सब पॉली यहाँ पर प्यार बाटने आई है, दुश्मन बनाने के लिए नहीं और हमारा यह गलत कदम, विशेली को सही साबित कर देगा, जो मैं बिलकुल नहीं चाहती है देखी, सारी बाते सही है, मेरी सब पॉली, लेकिन तु यह सब कैसे, आप कहती है ना, अच्छा ही लोहे को सोना बनाने की ताकत रखती है मुझे बस खुद को सब के सामने साबित करना है, और मुझे यकीन है, मैं यह जल्दी कर लूँगी और जिस दिन मैंने अपनी बेगुनाही साबित कर दी, वो इस घर में विशेली का आखरी दिन होगा आप अपनी सबोली पर भरोसा रखिए, यह टूट सकती है, लेकिन हार नहीं सकती अब जाकर थोड़ा दर्थ का मुआ माँ तुम खुश हो ना? बहुत तुमने जो कहा, जैसा कहा, मैंने वैसा ही किया शाबबाश और आगे भी तुम्हें यही करना होगा चितनी मेरी सुनोगे, उतनी मेरे पास रहोगे जो भी हो, इच्छ जीतनी नहीं चाहिए तुम जानते हो ना? मैं तुम से प्यार करती हूँ और वो भी सच्छा वाला तुम्हें मेरे पास रहना होगा रहोगे ना? इस बार तुम्हें वभी को पूरा नाग बुनाने से बचा लिया इच्छा लेकिन पंद्रा दिन के बाद मुनब की राग फेर आएगी एक बार फेर होगा वभी का नाग आत्मे गया और फेर तुम भी मुझे नहीं रोप पाग दादी चाय दादी, आप अप मेरे हाथ की चाय भी? ठारे हाथ का तो पाने भी पीना हराग फिर इबात समझने की कोशिश कीजे आप जो देख रही है, समझ रही है यह सच नहीं है एक बहुत बड़ा शड़ी अंतरा खेला जा रहा है इस घर के साथ यहां के लोगों के साथ सो तो आप देखी चुके है दादी मैं अपनी नहीं, अमरिता के बात कर रही हूं वो आप सबको इच्छा, तुने फिर अमरिता का नाम लिया देख छोरी आज तक तुने जितने भी इलजा मुझ पर लगाए एग भी साबित करके ना दिखा है और उसने थारे बारे में जो कुछ भी बोला सब साबित करके दिया शैतान का दिमाग है दादी हम उसे कैसे सीधे मुख की बात थारे समझ में ना आती ना सुन्छोरी मैं अमरिता के खिलाफ एक शब्स नहीं सुरूंगी और हाँ एक बात और इस बार अमरिता ने थारे पर इलजाम ना लगाया बबल में तुझे घुनेगा था और मुझे पूरा यकिन है के मारा बबल छूट नहीं बोलता अब जाए आजे मारा दिमाग पत्खर आपकर अप्पू अप्पू तू समझाना दादी को नहीं लगत है मैं गलत हूँ मैं बबल जी को नुकसान पहुचारी हूँ तू सब जानता है न अप्पू बोलना दादी को मैं कैसे बबल जी को.. अच्छा, मैं सब जानता हूँ और सब जानते हूँ भी मैंने तुम पे विश्वास किया बहुत बड़ी गलती होगे मुझसे अप्पू तू भी मैं नहीं जानता है इच्छा, तुमने ऐसा क्यों किया I am hurt बहुत hurt किया है तुमने मुझे खेर जो हो जैसी हो तुमने बिलकुल वैसा ही बरताफ किया है गलती तो मेरी है तुमसे अच्छाए की उम्मीड की तुमसे अच्छाए की उम्मीड की भी अच्छाए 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 शाथिया साथिया मेरे साथिया पहुत बबल जी लीस रुके ना कि किया देख दॉद रही हूँ प्यार दूद Suppose प्यार? जी नहीं प्यार जो मेने हमेशा अपनी आखं़ों बहे देख है स्कूपने लिक से बबल जी मैं आपसे ये तो नहीं कह सबते कि आप मेरा विश्वास कि जी येकिन आप अपने दिल का विश्वास दो कर सकते है ना ये माग का फैसना गलत हो सकता है लेकिन दिल का नहीं किया अपका दिल भी है करता है कि मैं गलत हूँ बबबजी अपना हाथ दिल पर रखिए और पूछिए उसे क्या मेरी इच्छा मुझे इतना दुख दे सकती है कुछ बोलने की जरूरत नहीं है मुझे जवाब पता है मैं जानती हूँ आप जूट क्यूं बोल रहे बोलने वाली जबान आपकी थी लेकिन आप अमरिता के थे इसलिए मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है आप मुझे पर एसे सेक्डू इर्जाम लगा लीजे मैं बरदाश्ट कर लूँगी लेकिन आपकी जूट से आपको तकलीव होगी आपका ये परिवार खत्रे में आ जाएगा आपके आँखों पर जान बूझकर परदा डाला है जो कभी हुआ ही नहीं वो आपको दिखाये जा रहा है पबल जी आपको इस आभास से महार आना पड़ेगा और इसमें मैं आपकी मदद करूँगी क्यूंकि मैं आज तक मैंने आपसे कभी लीगा क्यूंकि मैं आज मैं आपसे कह रही हूँ आपसे बहुत प्या करती हूँ आपको क्या हो गया बबल जी आप मेरी बात क्यूं नहीं सुन रहे मैं बेकसूर हूँ बबल जी मैं अपको कैसे यकीन दिलाओ अच्छा किसी और को यकीन हो या ना हो लेकिन मुझे यकीन है कि तुम बेकसूर हूँ और इस लडाई में मैं तुमारे साथ हूँ अच्छा ये सब इतना असान नहीं है घर में कोई कुछ सुना समझना ही नहीं चाता अपको तक तुझे गलत समझ रहे तू कैसे मनाएगीन सबको तेरे पास ना कोई सबूत है ना कोई गवा च्छा कर कहें कि इच्छा गलत नहीं है अरे गलत तो वो है जिसे आप सब सही समझ रहे दोका वो सबको दे रहे हैं मैं नहीं क्या करूं कैसे ठीक करूं सब कुछ लड़कर देख इच्छा तू लड़ेगी भी और जीतेगी भी इस लड़ाई में हम दोनों तेरे साथ हैं अरे हां मैंने पता है इसमें तेरी कोई गलती ना है एकदम खरा सोना है तू लेकिन जब घर में किसी को मुझ पर भरोसा ही नहीं है है अरे पागल हों सब के सब अच्छे हो पुरे वह फर की ना कर पा रहा हैं देख इस घर में मैं और सबल अबन नमबर के बेकूंफ उस लेकिन आज जो ये बेकूब देख पा रहे है ना इस घर में कोई ना देख पा रहा लेकिन भाईया अरे तुझे आम खाने से मतलब है या पेड़ गिनने से रे भाईया आम का सीधनाने में भी बहुत टाइम है और पेड़ गिनने से इसकी मुश्किले के ऐसे कम हो जाएंगी अरे कहावत है छोटे कहावत गोली पर मजज़ा फीलिंग पर जा और फीलिंग ये कह रही है कि इच्छा को अपनी पूरी ताकत के साथ लड़ना है खुद को सही और गलत को गलत साबित करना है छोरी इन सब की नजर तो कमजोर हो चुकी है तुझे इन्हें वो दिखाना है जो ये देखना पा रहे हैं रे भाई एक्छा की चश्मों की दुखान है एक्छा तुने बताया नहीं मुझे आज तक छोटे आई यही बोलोगे ना कि बोली पर मज़ा फीलिंग पर जा का हाहा हा हां तुछ्वरी क्या सोचा तुने जब डंभया सबसे पहले तो आप दोनों को तैंक यूँ जब कोई मेरे साथ नहीं है तो आप दोनों मेरे साथ हूं और हां आपने मुझे एक नहीं उमीद दिये है नया हुस्ला दिये हो विश्वास दिया कि मैं जीट सकती हू जीतेगी तो तू पक्का, क्योंकि सच्चाई की जीत भले यंत में होवे, लेकिन होवे जरूर है और भाई ने बोल दिया, तो बोल दिया, चलो भाई अम्रिता तुम यहाँ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो काफी देर हो गई हो तुमने मुझे बुलाया नहीं, इसलिए मैं खुद चलाया मुझे बताओ ना मुझे आगे क्या करना होगा तुम इस वक्त अपनी कमरे में जाओ, वक्त आने पर मैं तुमें सब बता दू कब, वक्त कब आएगा तुम मुझे से इतने सवाल तुम पूछ रहे हो अमरिता, मुझे को समझ में नहीं आ रहा आगे क्या करना है, का जाना है, कुछ ने तुम इस वक्त अपनी कमरे में जाओ, मैं तुमें सब अपता दूगी हाँ, लेकिन क्या, तुम मुझे से कराना क्या चाहती हो अमरता तुम जानते हो ना बबल, कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ तुमसे शादी करना चाहती हूँ और हमारी शादी तब तक मुम्किन नहीं है सब तक तुम मेरे जैसे ना बन जाओ तुमहरे कैसे मतलब तुम वी इनसान हूँ, नहीं, मैं इनसाना हूँ, एक नाकिर हूँ और तुम्हे मेरी जंदगी में शामिल होने के लिए इनसान से नाक बनना होगा कल उनम की राखो, मैं तम्हें नाक बना दे दे लेकिन मेरी योचना काम्याप नहीं हो, कोई बात नहीं हो, लेकिन आने बाली पूनम की रात को, मैं तुम्हें नाख बनाओ, तब शिरू होगी हमारी जन्दिकी, और एक बात, हम पत्ती-पत्नी के रिष्टे में जुड़ गए, तब इस घर का एक एक रिष्टा तूटता ज अम्रिता, अम्रिता, जी बबल जी, क्या मैं अंदरा सब्ता हूं, कुछ जरूरी बात करनी है, आप नीचे जाएए ना, मैं थोड़ी दिर में आती हूं, ठीक तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आओगी ना, इच्छा, तुम भी तो नहीं सुदरती न, अम्रिता, इसलिक करना पड़ता है मुझे ये सब क्या हासल कर लो भी ये सब करके और कुछ नहीं, तो कम से कम ये तो पता चला, कि चल क्या रहे तुमारे दिमाग में, इरादे क्या है तुमारे ओ, मतलब कि तुम आने वाली पूनम की रात को रोकने वाली हो, तो कि तुम मुझे तो रोक नहीं सकती, मैं बबल को ना, बना करी रहोंगी अच्छा, अब ऐसा शाद तुमने दो दिन पहले भी कहा था ना, फिर क्या हुआ अच्छा, अमरिता, जो कल हुआ, वही आने वाली पूनम की रात को भी होगा तुम जितने वार करोगी, मैं उतनी बार पबल जी की ढाल बनकर तुम दोनों की बीच में खड़ी रहोंगी अप्पू, इच्छा प्लीज, अप्पू, मैं भी तो यही कह रही हूँ ना, प्लीज, एक बार मेरी बात सुन, मेरी बात को समझ, कुछ सुनना समझना नहीं है मुझे, हरेवा, ऐसे कैसे नहीं सुनना, सुनना पड़ेग अप्पू, अब हटो मेरे रास्ते से, तो, उस तो के रास्ते अलग नहीं होते अप्पू, देख मुझे, देख तेरी च्छा को, क्या मों कभी इतना बड़ा गलत कम कर सकती है, अप्पू, मैंने बबबल जी को अपनी आदी जान दी है, ऐसा क्यों करूंगी उनके साथ, उनके साथ खि करना, मैं इस घर में सिफ तुछ से यह सब बाते कर सकती हूँ, जीस मुझे समझ, मैंने इसे कुछ भी नहीं किया है, मेरा विश्वास कर, जीस अब एक साजिश है, उस विशेली की, वो मुझे भजाना चाह रही है, उप्ली, जीस अपू, I'm sorry इच्छा, लेकि बनोसा एक और तूट जाए, जोडे से रिजुटा, जोड़े से रिजुटा, जोड़े से रिजुटा, इस कुछ दिन और अपू, तक पिल मुझे यकीन है, जैसे पेरा ही नहीं, इस पुरे परिवार का भरोसा फिर से जीत लूँगी, पिता जी, बुट्टे जुट्टे? अरे, कैसी बात कर रहे है, मम्ता? यह तेरे सशूर जी है, इन्हें जुट्टा बोल रही है रे, एक मिनिट पिता जी, रूको, रुको ि भाई, क्या हो गया आपको? भाबी जुट्टे ना बोल रही भाबी कह रही भुट्टे भुट्टे लो आप भी खा लो अच्छा हाँ हाँ क्यों ना खाएंगे जब सब खाएंगे तो हम भी खाएंगे अरे इच्छा भी आगी इच्छा ले भुट्टा खा अरे दादी ऐसे गुस्से से क्या देख रही है मैं ऐसी भुट्ता इतना जला हुआ है और जल के राख हो जाएगा मैं जा रही हूं दादी जी इस घर को छोड़ कर जाने का मन तो नहीं है लेकिन अब जब आप लोग मुझे अपना मानने को तैयार ही नहीं है तो इस घर में रहने का क्या फाइदा तो तू मानती है ना नहीं दादी मैं इसले नहीं जारी क्योंकि मैं गलत हूँ इसले जारी हूं क्योंकि मैं मजबूर हूँ मेरी बेगुनाय का कुई सबूत नहीं है मेरे पास और मैं जानती हूँ जब तक मैं अपनी बेगुनाई साबित नहीं कर देती, आप मेरी किसी भी बात का भरोसा नहीं करेंगी. आज अन्जाने में ही सही, लेकिन मैंने आप सब का भरोसा तोड़ा है. मुझे कोई हक नहीं इस घर पर रहने का. मैं ये घर छोड़कर जारी हो दादी. आज तक आप लोगों ने मुझे बहुत कुछ दिया है. प्यार, इस्जत, अपनापन, बस एक बिंती है आप सबसे. मेरे यहां से जाने के बाद, आप बस अच्छे यादे रखिएगा. अपने मन में मेरे लिए कोई कड़वाद या नफरत मत रखिएगा. अरे नाना छोरी, बिलकुल ना रखेंगे. और तू भी अपने मन में बिलकुल कड़वाध मत रखना. और यहाँ से जाते जाते अच्छी अच्छी यादे लेके जाना. ठै भाई, गर में इतना सब कुछ बुरा ऊवा है, यह कहां से अच्छी यादे लेके जाएगी आसान है बुरी याद मिटाएंगे अच्छी याद बनाएंगे कैसे कैसे अरे बबल की शाधी कराके अरे देखो इच्छा अभी तीन-चार दिन घर में तो तीन-चार दिन में बबल और अमर्टा की शाधी करा देते हैं कि खुशिया की खुशिया मनेंगी और यादो की याद बनेंगी पपर की शादी का आइडिया तो घणा अच्छा है अम्माजी आप ये बताईए कि आपको शादी का आइडिया तैसा लगा मने तो शादी का आइडिया घणा अच्छा लगाए लो अम्रिता अब करके दिखाओ बबदर जी से शादी चार दिन के अंदर